ये बहुत गलत हुआ है। ये दिन दहाड़े जिस तरीके से अपराधी लोग दिन दहाड़े आकर के गोलियों से भून दिया, बमबाजी हुई, इस तरीके से सरकार के लिए बहुत बड़ी चुनौती है कि सरकार बीच शहर में इनका कानून क्या कर रहा है, शासन प्रशासन क्या कर रहा है, जो इस तरह से इतनी बड़ी घटना हुई। और इस घटना से हम लोग बहुत दुखी हैं। और उस दिन जैसे ही जानकारी मिली, मैं बाहर था, मैं यार रात में वापस आया हूँ, जैसे सुबह ही मैं 6 बजे लखनऊ से निकल पड़ा हूँ। और उमेश भाई हमारे भी मित्र हैं, क्योंकि पहले ये बहुजन समाज पार्टी में ही थे, बाद में ये भारतीय जनता पार्टी में शामिल हुए, इस वक्त भारतीय जनता पार्टी में थे। आप सभी लोग भी जानते हैं कि इसके पहले एक हमारे विधायक राजू पाल जी की घटना इस तरीके से हुई थी और उस घटना में बहुजन समाज पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष मान्या बहन जी सुबह सुबह ही बिल्कुल पहुंच गई थी। और आज मैं देख रहा हूं कि ये भारतीय जनता पार्टी में थे और लेकिन आज तक भाजपा का राष्ट्रीय अध्यक्ष या कोई जिम्मेदार व्यक्ति यहाँ तक नहीं पहुँचने का काम किया। और कानून कई दिन बीत गया, क्या कर रहा है, जबकि उसी दिन मान्या बहन जी की जो ट्वीट आया है उसमें मान्या बहन जी ने कहा है कि जो भी निर्दोष लोग हैं इनको तुरंत से तुरंत सज़ा मिलनी चाहिए। और अभी आज फिर बहन जी ने कहा कि जो दोषी लोग हैं इनको तुरंत सज़ा मिलनी चाहिए। जी
विश्वनाथ जी, आपने बताया कि आपके उमेश जी मित्र थे, लेकिन जिस पर आरोप लगा है वो आपकी पार्टी में है।
जी, देखिए, आज भी अभी अभी मान्या बहन जी का ट्वीट आया है। मान्या बहन जी ने कहा कि जैसे ही ये सिद्ध होता कि दोषी ये हैं, तुरंत उनको पार्टी से निकाल कर बाहर कर दिया जाएगा। बहुजन समाज पार्टी हमेशा न्याय करती है, मान्या बहन जी भी न्याय करती हैं।
ये
अपनी सरकार में भी अगर हमारे सांसद ने भी इस तरीके की कानून तोड़ने का काम किया था तो बुला करके मान्या बहन जी ने उनको भी गिरफ्तार कराने का काम किया था।
बेहद जघन्य आरोप है,
अच्छा, ये बताइए, राजू पाल हत्याकांड में 18 कब निर्णय आएगा इस
गंभीर आरोप था,
दोष मुक्त होने
मामले में?
नहीं, निर्णय नहीं, पहले ये तो सिद्ध करे जो प्रशासन है। निर्णय की बात नहीं हो रही कि 18 साल 20 साल कब लगेगा। मौके पर मुलजिम कौन है, ये अगर ये लोग मुलजिम साबित हो तुरंत इनको बहुजन समाज पार्टी से निकालकर बाहर मान्या बहन जी करेंगी। आज मान्या बहन जी का ट्वीट आया है।
लेकिन जिन लोगों पर इतना
संरक्षण देने का काम नहीं कर रही है आपकी पार्टी।
बहुजन समाज पार्टी कभी भी किसी भी मुलजिम को न्याय तोड़ने वाले लोगों को संरक्षण नहीं देती है।
गंभीर आरोप लगा है,
पार्टी में तो रखा है ना अभी आप लोगों ने।
सस्पेंड नहीं किया है आरोप लगने पर।
नहीं, पार्टी में वो नहीं है। पार्टी में मान्या बहन जी ने आज अभी दिया है स्टेटमेंट।
नहीं, ये ऐसा भी तो हो सकता था कि जांच पूरी होने तक तो बाहर
लेकिन जांच पूरी होने तक तो सस्पेंड कर सकते थे आप लोग।
ये उस चीज़ को मान्या बहन जी निर्णय लेंगी।
किया जा सकता था, दोष मुक्त होने पर उनको वापस लिया जा सकता था।
मान्या बहन जी हमेशा न्याय करती हैं।
लगता नहीं कि अभी शुरुआती दौर में अगर इस तरीके से हो रहा है तो जाहिर सी बात है ये आरोप आप जिस तरीके से आंसू पोंछे हैं,
नहीं, निश्चित है कि मान्या बहन जी न्याय करेंगी और हमेशा बहन जी न्याय के साथ रहती हैं, अन्याय के साथ बहन जी कभी नहीं रहती हैं।
अरे आप लोग पीड़ित के साथ हैं कि आरोपी के साथ हैं?
धन्यवाद, शुक्रिया आपका। नहीं, हम लोग पीड़ित के साथ हैं, आरोपी के साथ नहीं है हम लोग।
और आरोपी के साथ भी हैं, तो बचा रहे हैं आप लोग।
आपकी पार्टी में है
आरोप जैसे ही सिद्ध होता है, मान्या बहन जी का जो स्टेटमेंट आया है, बाकी मैं जा करके फिर से बहन जी से इस पर बात करेंगे।
कि माननीय बहन जी आज की स्टेटमेंट आया बहन जी का कि जैसे ही आरोप सिद्ध होता है तैसे तुरंत इनको पार्टी से बाहर कर दिया जाएगा।
कानून व्यवस्था को लेकर के क्या कहें? कानून व्यवस्था को लेकर के क्या कहें?
कानून व्यवस्था बिल्कुल चरमरा गई है, जंगल राज कायम है। अभी धर्मेंद्र पाल हमारे एक लखनऊ में उनकी हत्या हो जाती है, बलिया में एक पाल साहब की हो जाती है। अभी कानपुर में आपने देखा कि एक ब्राह्मण की बेटी, माँ बेटी की किस तरीके से उनकी हत्या हो जाती है। उसमें ज़मीन का अगर विवाद था, विवाद को सुलझाया भी जा सकता था।
सामने देख लीजिए, सामने देख लीजिए, सामने देख लीजिए,
और आज भी उमेश भाई की घटना जो हुई है दिन दहाड़े, बिल्कुल ये बहुत ही घृणित कार्य है, बहुत ही जघन्य अपराध हुआ है इसमें।
रामराज की बात कही जा रही है कि उत्तर प्रदेश।
राम राज तो हो ही नहीं सकता भाजपा राज में।
अरे ये बताइए कि आप जाके बहन जी से इस बात के जाने के फैसले पर पुनर्विचार करें?
नहीं नहीं, बिल्कुल हम अपनी बात रखेंगे। माननीय बहन जी हमारी नेता हैं और माननीय बहन जी जो भी निर्णय लेती हैं वो हमेशा जो है न्याय पक्ष में लेती हैं,
सामने देख लीजिए, सामने देख लीजिए।
मतलब आप स्पॉट पे आए, आप स्पॉट पे आए, आप उनसे इस बात की रिकमेंडेशन करेंगे कि आरोपियों को ले,
अन्याय करने वालों के साथ बहन जी नहीं रहती हैं। नहीं, आज सुबह ही माननीय बहन जी से, कल शाम को ही बहन जी से बात हुई है मेरी। माननीय बहन जी ने कहा कि आप जाओ, पीड़ित परिवार से मिल करके जो सही जानकारी है वहाँ देख करके आओ। और आज सुबह सुबह फिर बहन जी का एक ट्वीट आया है कि जो भी इसमें मुलजिम है उनको सज़ा मिलनी चाहिए और जो भी ये लोग अन्यायी हैं, अगर इन लोगों के ऊपर अन्याय आता है, अन्याय होता है कि हाँ ये लोग इसमें दोष मुक्त पाए जाते हैं दोषी, तो इनके प्रति तुरंत कार्रवाई की जाएगी। पार्टी अपना काम करेगी, लेकिन सरकार को अपना काम करना चाहिए कि जो आज तीसरा दिन बीत रहा है और अभी तक सरकार इस निर्णय पर नहीं आ पाई है कि सही रूप में मुलजिम कौन है। धन्यवाद।
मतलब आपके आने के बाद यहाँ।